अभी यहां फोड़ी सी बारिश होने लगी ती आज मौसम काफी चेंज हो रहा है मौर्निंग में भी बारिश ही फिर प्लान चेंज किया है तो अभी पिलाल मेरा फ्रेंड महां लगा हुए रमती लोगा पासपोर्ट लेके यह अरे कुटा है गया यह वहाँ सामने बोक्सिंग हुरी भी गया और यहाँ सम गल्स फ्रॉम चाइना यहाँ सम गल्स फ्रॉम चाइना चाइज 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 स्काइज़ाल यहँआद आ कर छोती प्रॉम बोखे यह यहाँ सम गल्स दक्षर मESन रहे गड़ अचाइज तक्राण भ्रॉम शर्ड्र बात्राइज कि अब हिंगा थोड़ी सी बारिष होने लगी थी आज मौसम काफी चेंज हो रहा है, मौर्णिंग में भी बारिष ही फिर मने प्लान चेंज किया है, हम ने फिर जाने का सोचा था बट फिर से यहां बारीस आथी ती फिलाज व्होडी से दूप निकाल आई तो हमने प्लान कै यहां से अपने सिटी चार हैं, सोचा था कि आप कल जाएंगी फश्टाल हम लोग आज ही जा रहे हैं, कि यहां आकर रेस्ट करेंगे क्योंकि अब हम लोग की परसों से एंटल से बस्टार्ट हो रही है तो डेली होस्पिटल जाना पड़ेगा, हमारी टैक्सी आरी यहां कि मैं फिलाल जिस सिटी में हूँ इसको गाइस शैंगडॉंग स्टेट का कैपिटल बोला जाता है इसको बोलते हैं जिनान सिटी कि मैं यहां यहां चाइना में अबीबियस कर रहा था तो वेरी इंटर्शिप जिनान सिटी में लगी है तो अभी जिनान से यहां आ गएते बट काफी सारा वर्क था तो इस चक्कर में मैं व्लॉग बना नी पाया एंड मैं यहां जिनान आ गया था यह जो आप लोग यहां मेरे पीछे देख सकते हैं यह हम लोग को गाईज इंटर्शिप के लिए यहां हॉस्टल दिया गया है तायान सिटी जा रहे हैं अपने इसलिए अब हम लोग यहां शिफ्ट हो गए आके एक याज के तौर पर मैं यह वीडियो बना लेता हूँ तो अभी फिलार गाईज हम वेट कर रहे हैं अपनी टैक्सी का एंड जैसे हम लोग की टैक्सी आती तो हम लोग बाई ट्रेन यहां से तायान सिटी जाएंगे हम लोग के पास तीन बैग है एंड टैक्सी काफी चुकी है एंड बैग हम लोग ने आज़ी तरफ रखती है लोग बात करते रहा है इसे कोई दिक्कत नहीं है वह में इसकी उजए सुप नहीं है यह बड़ी अच्छी बात कही है तो अभी हम लोग यहां जिनान सीटी के रेलवे स्टेश्टी के रेलवे श्टेश्टेश्ट नहीं है पहुँच चुके हैं यहां अभी वारिश होगी एंड वापस से दूब निकल आई तो थोड़ी सी इमिट्रेटी बढ़ गए हम लोग देखने के लिए जा रहे हैं कि अपनी तायान सीटी के लिए ट्रेन हम लोग को किदर से मिलेगी हम लोग यहां अपना टिकेट तायान जाने के लिए यहां आ गया है लेने के लिए एंड यहां के रेलवे स्टेशन पर गाईज यहां टिकेट ऐसा मिलता है यहां सारा अनलाइन होता है कि अनलाइन टिकेट मिल सकते हैं यहां से स्लो ट्रेन का टिकेट होती है लाइन यहां से फास्ट ट्रेन का टिकेट मिलता है इधर से हम लोग भी तायान सीटी के लिए गाईज स्लो ट्रेन ले रहे क्योंकि इतनी ज्यादा जल्दी नहीं जाने की तो अभी तो अब ही हम लोग ने finally अपने यहां से तायन जाने की टिकेट ले लिए वह अभी एक गंटे बात किए तो अभी हम लोग ने सुवे से कुछ भी निखाया तो सारे फ्रेंड ने की फिलाल काफी दुपैर हो चुकी तो भूक लगाई तो हमने सुचा अब ही एक गंटा है तो ह आप मांगे नहाँ थाक? ताबऑ? नहीं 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 यो उसाब की? अज़को जो जोने इस प्रेंट में जंडिए जो चलिए नहीं हुआ तुल थी उपषिए ताबऑ यह है उपका है वह हो नई कि अपने लाप परवाई का नतीजा है आप यह कि अम रहे है कि अपनी ट्रेन की तरफ जाने को कि अपनी तरफ जारें तरह कि आपो निए था क्या याव जिलिए इंटर कर रहे हुए है कि यहां रेल्वे स्टेशन के यहां अंदर आचुके हैं अपनी ट्रेन की तरफ जा रहे हैं आप बहले एर्पूर्ट और चाहिए रेल्वे स्टेशन अभी लोग ने सारे सिक्यूर्टी चेक किया एंड यहां के आप लोग ढीड देख सकते हैं या कि रेल्वी स्टेशन पर कित्ती भीड रहती है या काफी यह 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 वेटिंग एरिया है नो का एंड आंड अम लोग 4a कांटर की तरफी जा रहें इधरी से हम लोग की ट्रेन हम अजब ये ये कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि हमारी स्टायां सिटी का रेलवे स्टेशन है अब आम लोग यहां चे अपनी युनिवस्टी की तरफ जाएंगे अब हम लोग ने यहां टैक्सी बुक कर लिए अपनी युनिवस्टी जाने तक की खाली काली लगे जए इसको भर के भी लाना है तो आपनी तो आपनी टैक्सी कर लेते हैं यहां सामने टैक्सी है यहां लाइन से लगी होती है रेलवे स्टेशन की कि नॉर्मली बंदा यहां से लिख ले टैक्सी कर ले यह तायान सिटी है चाना की अब यहां शाम हो चुकी है और हम लोग यहां अपने कैमपस वापस पहुँच चुके हैं यहां हमारी युनिवस्टी है पूरी जैसा कि आप लोग यहां देख सकते हैं काफी अच्छा लग रहा है यहां आके कि हमने अपना यहीं से किया है और हम लोग ढाई साल यहीं रहते हैं बाट इंटर्शिप के लिए हमें वहां जिनान जाना पड़ा जाता हम लोग को टाइम नहीं लगा यह आने में क्यूंकि जिनान सिटी यहां से जादा दूर नहीं पहले भी हम लोग जाते थे गूमने हमने अब ने अगल में कैंटीन है कुछ फ्रेंट्स मेरे वहां सामने दिख गया है मुझे दिन से अभी हम मिलने के लिए जा रहे हैं यह हम लोग का स्टोर है नहीं यहां इस गोमेटरी में रहते तो जितना भी समान ओमान होता था वह हम लोग यही सामने स्टोर से हम लोग लेते थे रुक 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 साले यह हमारी सामने डोमेटरी है बोईस की शू शू निहाओ तो अभी फिलाल गाइस हम लोग यहां यूनिवर्स्टी पहुँच गयते बट काफी भूख लगी वही थी तो मैं यहां बाहर की दरफ आगया सेटी घूमने के लिए यही से कुछ खा भी लेंगे एंड वहां रूम में वैसे भी कुछ ज्यादा समानमान फानी मेरे पास निहाओ हलो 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 यहां भी फिलाल को जमनोग में अभी खा लिया है एंड यह कज बट्रि आफ़ो यहां अभी रिडे का थोड़ थोड़ा से एक वीर था है तो यहां सामने बॉंह और आटला सामने 35 само करहें रहां संब्हूंट हो इस का पहँ संब्ल्स प्रमटों है था हटाय था याँ याँ तरह पिलाल काय। यहाँ सामने बच्चे वॉक्सिंग कर रहे हैं एंड। कापी अच्छा सा लग रहा हुआ है। यह अधिक हरगुष है खरगोष। यह अरे कुट्टा है गया यह यह थोड़ा सा गुमने के लिए बाहर आगे थे एड़्य प्रिंद सब्सक्री पाकिस्तर ना यह थोड़ा से घूमने के लिए भी आगए क्योंकि आज हमें वैसे पता नहीं था कि आज यहां Saturday night ऐसी होती है आज देखने में काफी अच्छा लगा महल लोग इंडिया में डॉक्स रखते हैं वैसे यहां चाइना में लोग को बिलियां रखना यहां बहुत पसंद है यहां आज टॉप्स लगी हुई थी और टेस्ट ड्राइब करने के लिए निकले थे बस बाइक दिखानी थी यहां यह सामने मेरी बाइक है जो कि मैं सेल कर रहा हूं क्योंकि मैं दूसरी सिटी जा रहा हूं कोई यूज नहीं था इस बाइक को रखने का उनिवेस्टी वापस जा क्योंकि हमारी इंटर्शिप तो वहीं जिनान में लग रही है तो हम वापस यहां कब आएंगे और यहां घुमने को मिलेगा तो याद के तौर पर मैंने सोचा कि आज यहला व्लॉग में बना लेता हूं चलते अपना आप लोग को रूम दिखाते चलके एंड जैन मैं वहा तो अब शागया है कि यह हमारी बोइस की बिख्रमेटरी है जहां लोग ने अपना पूरा मैं यह से कंप्री त्या यह चोटी चोटी से हमारे यहाला मेरा रूम है आप यह दर ट्रेंड का रूम है तो अभी मैं अपने उनिवेस्टी के रूम यहाँ आ चुका हूँ आज ये आखरी दिन है मेरा यहाँ नाव का क्यूंकि मैं अब यह रूम यहाँ छोड रहा हूं तकी अप यहां बैठें एक बर अपने पुर्द रूम की एक याद में अपने ऐसे पोन में कहले हूं मैं आप लोग के लिए यहां का रूूम तूर देता हूं कि कैसे इंटनेस्टेनल च्टुइटेंट्स इन चाइना कैसे रहते हैं, कैसे उनका रूम होता है तो मैं एक बर आपको दिखाता हो जो यहां हमने मिरार लगा रखा है अपने रूम में एन्ड यहां पूरा बाल किताबे थी और जो कपड़े पहनने वाले थे के वल मैं वही लेके गया था तो अभी प्लाल यहां वापस सारा कुछ पैक कर रहे हैं एंड लगकर टैक्सी में यहां से लेके जिनान जाएंगे मैंने सोचा थे कि अपनी युनिविस्टी का व्लॉग आप लोग को बना के जिसको भी मेरे यह चैनल अच्छा लगता है फ्ली सब्सक्राइब तो मैं चैनल लाइक मैं वीडियो थैंक यू सो मच गाइस वाचिं दिस व्लॉग